अब लोग का स्वागत है और आज की डेकनोश शायद थोड़ी सी जल्दी आ रहे होगी क्योंकि मैं जल्दी शूट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे कहीं बाहर जाना है और अगर जल्दी आ जाती है तो अच्छी बात है वैसे कल की डेकनोश में भूप मज़े लिया था और आप तो उसके लाइं सॉरी वैसे दोस्तो मैंने सुबह में मी यूई 11 वर्सिस मी यूई 10 एक वीडियो अपलोड किया था अगर आपको नहीं पता था तो आप जाके देख लेना कभी कभी नोटिविक्शन नहीं चाता है आपको कमेंट डिस्प्शन वगेरा सब जगा लिंक मिल जाएगी गर्म गर्म टेक्नोस है आज बहुत अच्छी टेक्नोस लेकर आगया हूँ पिछले टेक्नोस में 30,000 लाइक्स दिया था बहुत बहुत शुक्रिया इस बार भी कर देना जाटन रविस्टिंग करते हैं और फड़ा बट से आज की टेक्नोस शिरू करते हैं तो पह यहाँ पता ही हमें ओनर 9X के साथ में इंडिया में लॉंच चुका उसके साथ में देखने को मिल जाए अब यह दूस्तों 1600 रुपे का है मैं कनवर्ट करके बता रहा हूँ दो काफी प्राइस भी कम रखी है लेकिन यहाँ पर कुछ चीजों में कॉंप्रमाइस की गई जैस चार्च डिजाइन के साथ में मिलता है मतलब उसमें ही आपको खोलना है डिरेक्ली अडप्टर भी लगए के चार्च करना है सेपरेट चाजिंग एक्सेस नहीं मिलती है जो और बेंट 5 में था तो थोड़े वो चेंजिस यहाँ पर मिलते है अच्छा लग रहा है दोस्तों काफी सही है प्राइस भी बड़ी है आप देखते हैं इंडिया में कभी आता है रूमर्स है कि 9x के साथ में लौच होगा अगर आ जाता है तो बहुत ही बड़ी बात है तो यहाँ पर दोस्तों इलॉन मस्क यह जो स्पेस एक्स वाले भहिया है यह बहुत पैसे वाले है बह काफी बड़ी बड़ी प्रोजेक्स हैं अब उन्होंने जैसी कि आपको नहीं पता है में बता है तो स्टार लिंक प्रोजेक्ट जो शुरू किया था मतलब यह सैटलाइट है एक नहीं ऐसा तो हजारों की तादत में बहुत लाइंगे लेकिन ऐसे सैटलाइट होगे यह दो ट्विट किया जो उन्होंने बता है कि देखी हमने उसी इंटरनेट से ट्विट किया जो सक्सेस्फुल है और यह ट्विट आप यहां पर देख सकते हैं वैसे यह तो सिख अभी 60 सैटलाइट उन्होंने छोड़े अभी उसके बाद 12,000 होगे और टोटल ऐसे आगे चलके 30, 30,000 से भी ज़्यादा ऐसे श्टार लिंक सैटलाइट वो लोग डालने की स्पेस में प्लानिंग करें Amazon भी लगा हुआ है दूसरी भी कंपनी लगी हुए लेकिन बताया जरे कि इससे खत्रा भी हो सकता है कि इतने सारे अगर तादात में सैटलाइट स्पेस में अगर घुमे लेकिन फिर भी दोस्तों इसरों का यह जो मिशन है हम हिस्ट्री में कभी नहीं बूल सकते हैं जो इसरों नहीं किया है और इसको हम अप्रिशेट करते हैं बहुत गर्फ महसूस होता है जब हम सुनते हैं लेकिन दोस्तों बात यह है कि विक्रम लैंडर 7th सप्टेंबर को च जामिन किया इतने दिनों बाद और अब पता चला कि भाई कुछ ट्रेस ही नहीं मिल रहा है विक्रम लैंडर का उनने कहा कि हमने एक्सपर्ट को लगा दिये बहुत डीपली एक्जामिन किया लेकिन फिर भी कुछ नहीं पता चला लेकिन होप नहीं हा रहो हम और भी करेंगे तो हमें बताएंगे और उसकी बारे में मैं भी आपको अपडेट करता रहूँगा तो यहाँ पर दोस्तों Qualcomm Snapdragon 865 अभी तक officially Qualcomm ने इसको अनौंस नहीं किया है जो supposedly 2019 की end में होने वाला है उससे पहले ही luxurious smartphone और smartwatch maker company titanium यहाँ पर अनौंस कर दिया कि उनका जो एक नया smartphone आने वाला है जो early 2020 में launch होगा titanium M6 5G यह पहला phone होने वाला है जिसमें आपको Snapdragon 865 वाला processor मिलेगा बापरे बाप यह नहीं तो ऐसी बात करती है दूसरी company को मतलब धूली चटा दिया है वैसे यह जो phone होगा बहुत ही expensive होगा obviously luxury smart phone सी बनाती company आपको AMOLED display मिलेगे 6.01 इंच की इसमें आपको मिलेगा 64 Mbps वाला camera जो up to 100 Mbps के photo लेगा software सो optimize किया जाएगा 12GB की RAM 1TB की storage Snapdragon 865 होगा जैसा उन्होंने यहाँ पर बताया है वैसे दोस्तो Snapdragon 865 बताया जाए कि 5NM पर based होगा यह तो सिर्फ बाते हो रही है लेकिन यह आएगा तो ही पता चलेगा लेकिन titanium M6 5G इसके बारे में क्या खैले 1000$ की बी उपर जाएगा वह आप मुझे comment करके बता सकते हैं यहाँ पर दोस्तो Realme की तरफ से काफी exciting और interesting खबर आ रही है जो ध्यान से सुनिएगा बहुत मज़ा आएगा अकल आस्क मादव का उनका कुछ episode 11 था मैंने कल बैठके पूरा देका रा यहाँ ऐसा उनने कहा वैसे Realme OS की उन्होंने कुछ बात नहीं की सामने वाले बंदे ने पूछा भी तो चश्मा बैठे थे उन्होंने बोला भी क्या होगा Realme OS का उन्होंने बात गुमा दिया लेकिन focus उन्होंने Colorways 7 पर किया उन्होंने का close to stock Android मिलेगा तो thankfully जब आएगा त इसे साथ में accessories की बात हुई तो उन्होंने का बहुत सारे accessories हमने लाएं और भी लाएंगे लेकिन एक हिंट उन्होंने ये दे दिया कि हम fit रही है आपको fit रहना है इसा कुछ बोल दिया माधा भाई ने तो समतलो Realme का fitness band जो वो लो future में लेके आने वाले तो यह दो चीज मैं जो वो shoot कर सकते हैं जो सिफ Realme X2 और Realme X2 Pro में ही update available थे मतलब चाइना वाले की बात कर इंडिया मत आये नहीं है लेकिन अब Realme 5 Pro में सबसे पहले आ गया है तो ultra wide में आप video shoot कर सकते हैं कि AMRB बहुत सारे improvements करें जो पूरा change log उन्हें बताया है फिलाल के लिए कुछ लोगों क कोई आया है देरे देरे आप सभी लोगों को मिल जाएगा तो यह improvements आपको Realme 5 Pro में भी मिल जाएगी तो यहां पर दूस्तों लावा की तरफ से खबार आ रही है और लावा, Spice, Micromax, ITIL जादा मैं इनकी बार में बताता है नहीं क्योंकि लोग कुछ करती ही नहीं इसलिए मे 1GB की RAM है और 16GB के आपको storage मिलती है, spectrum वाला 1.4GB वाला processor है लेकिन Android Pie पर बेच्ट है यह Android जो go है तो अच्छा लगा मुझे ठीक है, 3900 रुपे में ठीक है, वैसे मैं आपको recommend कर सकता हूँ कि आप 4000 की नीचे अगर आपकी budget है तो आप यह वाला phone ले सकते है, वैसे इसके specs उन चाइना में Vivo S1, S1 Pro दो अलग अलग variants थे लेकिन अब दोस्तों Vivo का जो S5 यह यहाँ पर चाइना के एक सिंगर थे उनके हाथ में वीडियो में जो वो देगा गया है और slash जो leak से उन्होंने इसको screenshot मारके capture कर लिया, अब यह इनके हाथ में जो आपको दिख रहा है यह Vivo का S5 बताया जारा है, जहाँ पर पीछे कैमेरे का जो setup अगर आप देखते हैं तो diamond cut style में है, जो पहले Vivo के S1 और S1 Pro में ऐसा नहीं था, वो vertically aligned थे, लेकिन तोड़ा different type का आपको camera का setup मिल रहा है, जो diamond cut style के अंदर आपको मिल रहा है, कुछ इस तरह कीगा, triple camera जिसमें बताया ह की होने वाला और साथ में आपको laser autofocus यहाँ पर जो देखने को मिलेगा, और बाकी इसमें और क्या होगा हमें यह कुछ नहीं बता, लेकिन हाँ, Vivo भी मौजूद है, ऐसा लग रहा है कि अगले साल Vivo आएगा, लेकिन इस साल भी और भी smartphone launch करेगा, और शाय से पहला आपको Vivo का S5 देखने को मिलेगा, बाकी क्या होगा दोस्तों, वो तो आपको आगे चलके update करता रहूँगा, तो यहाँ पर दोस्तों, इंडिया के अंदर आज भी drones ओडाना बहुत ही जादा मुश्किल है, और उसको और मुश्किल करने के लिए यहाँ पर aviation regulator security, जो है BCAS, उन्हों जिम्यतारी है, और अभी भी इंडिया में लगबक से 50-60,000 illegal drones जो वो उड़ रहे, without permission, उन्होंने यह बताया कि जो भी OEMs जो drone बनाती है, अगर वो चाहती कि इंडिया में लोग उनके drones उड़ाए, तो उनको इंडिया की जो aviation regulator, जो है, वो DGC है, उनसे यहाँ पर एक unique identification number जो वो obtain करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो लोग कर सकते हैं, और हर बंदा जब भी drone उड़ाएगा, बार बार तो उनको एक law है, वो follow करना पड़ेगा, वो है NPNT, no permission, no take off, तो online उसको यह करना पड़ेगा, बार बार जब भी वो drone उड़ाएगा, तो यह चीज़े पूरी follow करने के बाद ही आप properly इंडिया में drone उड़ा सकेंगे, नहीं तो आप नहीं कर सकेंगे, एक regulation वो लोग लेके आ रहे, एक नहीं technology वो लेके आ रहे, जिससे वो आपको भी track कर सकते है, क्योंकि यह RF यानि की radio frequency से काम करता है, अब देखते दोस्तों क्या होता है, यह कैसे होत है, क्या वाकई में drone सही तरीके से इंडिया में ओड़ा पाएंगे या नहीं पाएंगे, यह तो हमें आगे चलके ही पता चलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों, Xiaomi की तरफ से खाबर आ रही है, और Xiaomi आज है हमारी खबरों में, और अच्छी चीज़ के लिए, Mi CC9 Pro दोस्तों, वा 730G होगा, और पीछे आपको 108 Megapixel वाला camera में मिलेगा, और जो बताया जा रहा है कि 24 October जो कल है, तब यह चाना में launch भी होगा, तो Xiaomi नहीं यहाँ पर, और किसी ने भी कोई poster भी नहीं share रही है, जिससे हमें कुछ hint भी मिले, लेकिन यह 3C पर आया है, मतलब यह phone exist करता है, और उसके ऊपर कोई भी profit margin नहीं रखाता, जी हाँ, आपने सही सुना, और 2 साल तक उस phone पर उनने कोई भी profit नहीं रखाता, बाद में उनने रखा होगा, और ज्यादा दर जब accessories आई थी, तो उसी टेम पर उनने accessories पर थोड़ी profit रखी, ताकि उनका थोड़ा पैसा cover हो, जी हा बहुत ज्यादा गर्मी हो गही है, अब लाइट बन करें तो मिल बढ़ जाएगा, रे बन दो जाएगा, बाई बाई